हेलो स्टूडेंट्स, ये थर्ड क्लास का एक्सरसाइज है वन पॉइंट सी की। इसमें है place value. तो place value के बारे में आपको पता है या नहीं पता है, इसलिए वीडियो बना के आपको सोल्व करके बताया जा रहा है। तो अब इसमें देखो क्वेश्चन है, write the place value of the uncircle digit. Uncircle digit तो ये सिक्स है, इसको सर्कल किया हुआ है, तो हमें इस सिक्स की place value बतानी है यहाँ पे। तो सिक्स की place value, सिक्स के बाद जितने नंबर हैं, जिसकी place value निकालनी हो उसके बाद जितने नंबर हों उतनी ही जीरो आएंगी। तो सिक्स के बाद क्या है, एट है, एक ही नंबर है, तो इसकी place value कितनी होगी, सिक्स और जीरो, ये इसकी place value हो गई। अब अगले में सेवन को सर्कल किया हुआ है, तो सेवन की place value हमें निकालनी है, सेवन राइट कर दिया। उसके बाद one two three, three digits हैं, तो वन टू और थ्री, ये इसकी place value हो गई। अब नेक्स्ट में है थ्री को सर्किल किया हुआ है, थ्री की place value बतानी है हमें, तो थ्री की place value कैसे बताएंगे, पहले हमने यहाँ पे कर लिया थ्री राइट, उसके बाद कितने नंबर हैं, टू नंबर हैं, तो टू जीरो लगा दी। इसी प्रकार से फोर सेवन फोर सर्किल किया हुआ है, तो हम यहाँ पे कर लेंगे फोर राइट। उसके बाद कितने नंबर हैं, वन टू थ्री, तो वन टू और थ्री, ये इसकी हो गई place value, किसकी, फोर की। इसी तरह नेक्स्ट में है वन सर्किल किया हुआ है, तो वन राइट कर लिया। अब इसकी place value के लिए वन के बाद कितने हैं, फोर हैं, तो फोर वन नंबर है तो वन जीरो लगा देंगे। उसके बाद इसमें क्या है, लास्ट वाले में सिक्स को सर्किल किया हुआ है, तो सिक्स राइट कर लिया। सिक्स के बाद क्या है, कोई नंबर नहीं है, तो सिक्स का सिक्स ही रह जाएगा, ये इसकी है place value. तो नेक्स्ट है circle the number in which in which the place value. अब हमें इसको क्या है समझना है, the place value of three is three hundred. तो ये नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से हमें वो नंबर ढूंढना है जिसकी place value थ्री हंड्रेड हो। तो इसका मतलब जो थ्री नंबर है वो हंड्रेड की जगह पे आए, वो इसका सही आंसर होगा। अब ये देखो, इसमें हंड्रेड की जगह पे, इसमें टेंस की जगह पे है, इसमें थाउजेंड की जगह पे है और इसमें वंस की जगह पे। तो थ्री हंड्रेड थ्री की आंसर ऑप्शन कौन सा सही होगा, जहाँ पे ये हंड्रेड की जगह पे है, ये वाला ऑप्शन। फिर है the place value of four is forty, तो फोर मतलब फोर्टी का मतलब वंस और टेंस। फोर कहाँ आना चाहिए? टेंस की जगह पे आना चाहिए, वो हमारा जो ऑप्शन होगा वो सही होगा। तो अब हम देखते हैं, यहाँ पे हंड्रेड की जगह पे, थाउजेंड की जगह पे है, यहाँ पे टेंस की जगह पे और यहाँ पे वंस। तो हमें कौन सा देखना था? जहाँ पे फोर टेंस की जगह पे हुआ, तो ये है हमारा सही हो गया ऑप्शन। फिर है the place value of six is six hundred. तो इसमें क्या है, हंड्रेड सिक्स हंड्रेड की जगह पे आएगा, वो ऑप्शन हमारा सही होगा। तो इसी तरह ये टेंस की जगह पे, वंस की जगह पे है, ये हंड्रेड की जगह पे और ये थाउजेंड। तो हमें क्या देखना है, हंड्रेड की जगह पे होना चाहिए, तो ये वाला हमारा सही है। फिर है the place value of eight is smallest. Eight is smallest. Smallest मतलब एट जो है वो वंस की जगह पे होगा, वो place value हमें देखनी है। तो यहाँ पे नहीं है, ये थाउजेंड की जगह पे, ये वंस की जगह पे है, तो ये हमारा क्या होगा, सही होगा, क्योंकि यहाँ पे हंड्रेड है और यहाँ पे टेंस की जगह पे। तो स्मॉलेस्ट मतलब वंस की जगह पे, तो ये हो गया, तो ये हमारा ये ऑप्शन हो गया। तो ये आपके दो क्वेश्चंस हैं जो मैंने आपको बता दिए हैं और इसको व्हाट्सएप पे भी भेज दिया जाएगा, वहाँ से आप कर लो। और ये आपका यहाँ से सोल्व करके बता दिया, अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। place value क्या है कि जिस नंबर की हमें place value निकालनी होती है उसके बाद जितने नंबर होते हैं उतनी जीरो हम लगा देते हैं। अगर सभी नंबरों की निकालनी होती है तो भी नंबर अकॉर्डिंग टू नंबर निकालते जाएंगे और जीरो उसके बाद जितने नंबर हैं उतनी जीरो लगाते जाएंगे तो हमारी place value आ जाएगी। Thanks.